दोस्तों आज हम आपके लिए महात्मा बुद्ध की ऐसी कहानी लेकर आए हैं जिसे सुनकर आप अपने अंदर उठ रहे गंदे और वासना के विचारों को अवस्य रोक पाएंगे उससे पहले अगर आप भी भगवान बुद्ध को दिल से मानते हैं और उनके सच्चे भक्त हैं तो कहानी को पुरा सुने और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में नम्मो बुद्धाय अवस्य लिखें एक बार एक युवक गौतम बुद्ध के पास आया और गौतम बुद्ध से बोला कि हे बुद्ध मेरे मन में इतने गंदे विचार क्यों आते हैं मैं नहीं चाहता कि मेरे मन में गंदे विचार आए पर मेरे मन में हमेशा काम वासना के विचार चलते रहते हैं और मैं इनके बारे में सोच सोच कर बहुत परिशान हूँ। मेरी उर्जा और समय यह सब सोचने में ही नष्ट हो जाता है और इन सब के विचारों की वजह से मैं कभी भी शान्त नहीं रह पाता और मैं हमेशा ही स्त्रियों को देख कर मोहित हो जाता हूं। अपने आपको रोख ही नहीं पाता। बुध्ध मुस्कुराए और उन्होंने उस युवक से पूछा, क्या तुम्हें पता है यह काम वासना होती क्या है? फिर उसने ने उत्तर दिया और कहा, बुद्ध में यह तो नहीं जानता कि काम वासना होती क्या है? पर हाँ, यह जो भी है बहुत बुरी चीज है. फिर बुद्ध ने उस युवक से कहा कि सबसे पह जो हमें किसी ना किसी चीज की कमी का एहसास करवाती है और फिर हम उस चीज को पाने के लिए उस चीज की तरफ आकरशित हो जाते हैं। कि यहां आती कहां से हैं और कैसे आती है। गौतम बुद्ध ने कहा कि काम वासना कहीं से आती नहीं है। यह तो हमारे अंदर ही होती है और इसका होना तो जरूरी भी है। तब ही तो मानव जाती का विस्तार होगा। युवक ने कहा। जब यह हमारे अंदर ही है और जरूरी भी है तो फिर लोग इसे गलत क्यों बोलते हैं बुद्ध ने कहा कि यही तो समस्या है लोगों ने काम वासना को गलत तरीके से सोच लिया है इसे छुपाने की दबाने की कोशिश करते हैं काम वासना गलत नहीं है बलकि काम वासना का गलत तरीके से प्रयोग करना गलत बात है लोग जिससे प्रेम करते हैं बस उसी के लिए जीने लग जाते हैं उसे पाना ही अपना मार्ग बना लेते हैं और उसी के बारे में हमेशा सोचते रहते हैं पर यह सब गलत है बुद्ध ने युवक से कहा क्या तुम्हें पता है जानवरों में भी कामवासना होती है युवक ने उत्तर दिया हाँ बुद्ध जानवरों में भी कामवासना होती है क्योंकि जानवर भी तो आखिर अपने वंश को आगे ले जाएंगे बुद्ध ने कहा तो फिर हम जानवरों के काम वासना को गलत क्यों नहीं कहते युवक ने कहा मुझे नहीं पता महात्मा आप ही मुझे बताईए गौतम बुद्ध ने कहा कि जानवर अपनी काम वासना का प्रयोग आनंद प्राप्ति के लिए नहीं करते वह तो सिर्फ संतान उतपत्ती करने के लिए काम वासना का उपयोग करते हैं जानवरों को प्रकृती ने इतनी समझ नहीं दी कि वह काम वासना को अपने सुख का आधार बना सके मनुष्य अपनी समझ के बल बूते पर प्रकृती में पाई जाने वाली प्रत्येक वस्तु को अपने सुख के लिए प्रयोग करता है हम इनसानों ने ही काम वासना को अपने सुख का साधन बना लिया है जबकि प्रकृती ने तो हमें अपने वंश को आगे अग्रसर करने के लिए दिया था लेकिन इनसानों ने इसे अपने जीवन का परम लक्ष बना रखा है और इस तरह से काम वासना का आजाना गलत है युवक ने पूछा महत्मा जी ये काम वासना हम पर हावी क्यों होती है क्यों ये हमेशा क्यों आ जाती है तब गौतम बुद्ध ने कहा कि सुनो अब जो मैं तुम्हें बताऊंगा उसे तुम ध्यान पूरवक सुनना काम वासना का सारा खेल तुम्हें समझ आ जाएगा तुम्हें तुम्हारे सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा, बस तुम्हें ध्यान से सुनकर समझना है एक बार की बात है, एक आश्रम में गुरु और उनके शिश्य रहा करते थे जो रोजाना आश्रम के बाहर स्थित गाव में भीक्षा लेने के लिए जाते थे उस आश्रम का एक शिश्य जिस गाव में भिक्षा लेने जाता था उस रास्ते में एक नदी मिलती थी एक दिन उसने देखा कि एक युवक व्रिक्ष के पीछे छिपा है वह उस युवक के पास गया और उससे जाकर बोला भाई तुम इस व्रिक्ष के पीछे छिपकर क्या देख रहे हो? युवक ने कहा अरे तुझे नहीं देख रहा क्या कि मैं क्या देख रहा हूँ? तब शिश्य ने नदी की तरफ देखा तो वहाँ पर कुछ युवतियां पानी भर रही थी तब उसने उस युवक से कहा अरे भाई, वहाँ पर तो युवतियां पानी भर रही है इसमें छिपकर देखने वाली क्या बात है? तब वो युवक शिश्य की तरफ देख कर उससे कहता है अरे पागल तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा क्या कि? कैसे यह परियाह नदी से पानी निकाल रही है? जरा उनकी अदाओं को तो देखो, उनके कोमल शरीर को देखो उनकी पतली कमर मटके को उठाते समय बाल खाती है और उनके बाल उनकी कमर पर कैसे लहरा रहे हैं? मानो सुन्दरता विखर रही हो शिष्य ने फिर नदी की तरफ देखा और इस बार वह इसे देखता ही चला गया अभी तक तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा था और वह बिलकुल निर्भय था उसे किसी भी बात का कोई डर नहीं था लेकिन अब वो छिपने लगा और उन युवतियों को देखने लगा और जब वो छिपकर उन युवतियों को देख रहा था तभी वह अचानक अंदर से काप गया और उसने कहा कि यह मैं क्या कर रहा हूँ मैं जो कर रहा हूँ वह सही नहीं है मुझे यहां से चले जाना चाहिए और फिर वह जल्दी से वहां से चला गया वो आश्रम पहुँच जाता है आश्रम जाकर वो अपने कारियों में लग गया लेकिन जो अभी वह देख कर आया था वही उसकी आँखों के सामने बार-बार आ रहा था उसके मन में वही द्रिश्य चल रहा था उसका मन वही सब कुछ देखने के लिए उतावला हो रहा था उसका किसी भी काम में मन नहीं लग रहा था सुभह होते ही वह जल्दी ही भिक्षा के लिए आश्रम से निकल जाता और उस नदी के पास वाले व्रिक्ष के पास जाता जहां पर वह युवक पहले से मौजूद रहता था उसके साथ मिलकर युवतियों को छुप छुप कर देखता था अब वह रोज ऐसा करने लग गया यह उसके रोज का काम हो गया अब उस शिश्य का मन किसी भी काम में नहीं लगता था वो हमेशा ही किसी ना किसी प्रकार के विचार में उलजा रहता वो आश्रम के कारियों को भी ठीक तरीके से नहीं कर रहा था ना वो ठीक से सो पाता था ना वो ठीक से खाना खा पाता था उसका मन बेचैन सा रहता था उसका मन बार बार उन युवतियों के सौंदर्य को देखने के लिए लालायत होता रहता था जब गुरु दीक्षा देते तब भी उसका मन कहीं और विचारों में खोया रहता था गुरु ने अपने शिश्य की इन हरकतों को भाप लिया था तब एक दिन गुरु ने शिश्य को अपने पास बुलाया और कहा कि आज से मैं भी तुम्हारे साथ भिक्षा मांगने चलूँगा तुम और मैं साथ साथ भिक्षा मांगने चलेंगे तब ही शिश्य गुरु को मना करते हुए बोला नहीं गुरु देव आप परिशान क्यों हो रहे हो मैं अकेला ही ठीक से भिक्षा मांग सकता हूँ गुरु ने शिश्य से कहा कि ठीक है तुम अकेले ही भिक्षा मांगने जाओ शिश्य तुरंत वहां से भिक्षा मांगने के लिए निकल गया उसके जाने के बाद गुरू भी आश्रम से निकल गए और शिष्य का पीछा करने लगे कि वो कहा जाता है किस से मिलता है ये सब देखने के लिए उसके पीछे पीछे चलने लगे कुछ आगे जाने के बाद गुरू ने देखा कि उनका शिष्य एक युवक के साथ एक व्रिक्ष के पीछे अपराधी की तरह छिपा हुआ है और छिप कर कुछ देख रहा था गुरू भी अपने शिष्य के पीछे गए कि आखिर उनका शिष्य क्या देख रहा है जिसे देखने के लिए वो व्रिक्ष के पीछे अपराधियों की तरह छिपा हुआ है गुरु ने देखा कि उनका शिष्य व्रिक्ष के पीछे छुपकर युवतियों को देख रहा था जो की नदी से पानी भर रही थी तब ही गुरू ने शिश्य को कहा कि तुम क्या देख रहे हो अपने गुरू की आवाज सुनकर वह शिश्य घबरा गया और उसके पसीने छूटने लगे वह थर-थर कापने लगा जैसे किसी चोर को चोरी करते समय रंगे हाथों धर लिया हो उसकी हालत खराब हो गई लेकिन यह क्या तुम तो डर के मारे काप रहे हो शिश्य ने गुरू से कहा कि मुझे माफ कर दो गुरुदेव मेरा इसमें कोई दोश नहीं है उस युवक ने मुझे बहका दिया था लेकिन आपसे मैं वादा करता हूँ कि आज के बाद मैं ऐसा कभी दोबारा नहीं करूँगा मुझे माफ कर दो गुरू ने शिश्य से कहा कि कोई बात नहीं पर इस बात का तुम ध्यान रखना कि हम जैसी संगती करते हैं वैसा ही फल हमें प्राप्त होता है उसके विचार हमारे अंदर प्रवेश करते हैं इसी लिए अच्छी संगती करो जिससे तुम्हारे अंदर अच्छे विचारों का प्रवेश हो फिर गुरू और शिश्य आश्रम लोट आए और फिर से आश्रम के कारियों पर ध्यान देने लगे उसने उस रास्ते को त्याग दिया और दूसरे रास्ते से जाने लगा वो अपने काम को ध्यान से करता लेकिन धीरे धीरे उसके अंदर क्रोध उत्पन्न हो गया और फिर वो दूसरों पर क्रोध करने लगा और बेचैन रहने लग गया अब वो सही समय पर भोजन भी नहीं करता था वो भोजन भी बहुत कम खाता था एक रात गुरु शिश्य के पास आए और उसे बोले कि अब तक तुम कितनी बार अपने वादे से मुकर चुके हो यह सुनकर शिश्य अपने गुरु के चरणों में गिर गया और रोने लगा रोते रोते ही उसने गुरु से कहा कि गुरु देव मैं कई बार अपना वादा भूला हूँ फिर वादा कर लेता हूँ लेकिन हर बार मैं वादा भूला देता हूँ मेरा मन मेरे नियंत्रण में है ही नहीं मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि मैं अपने मन से सारे बुरे विचारों को निकाल डालूँ लेकिन मैं चाहकर भी ऐसा नहीं कर पा रहा हूँ फिर गुरु ने शिश्य को कहा कि चलो मेरे साथ गुरू शिष्य को आश्रम के बगीचे में लेकर गए और शिष्य से कहा कि देखो यहाँ पर कुछ नाली बनी हुई है जिससे नदी का पानी इन पौधों तक आ रहा है और यह पानी एक निरंतर भाव से बह रहा है क्या तुम इस पानी के बहाव को रोक सकते हो? शिष्य ने कहा कि हाँ गुरुदेव में इस बहाव को रोक सकता हूँ फिर शिष्य ने मिट्टी उठा कर उस नाली में डाल दी वो पानी कुछ देर के लिए रुग गया और फिर कुछ समय बाद मिट्टी के उपर से पानी बह गया गुरु ने शिष्य से कहा अरे यह क्या यह तो पानी रुका ही नहीं फिर शिष्य ने कुछ मट्टी पत्थर उठा कर उस नाली में डाल दिये और फिर कुछ समय के लिए पानी रुग गया लेकिन फिर उस पत्थर के उपर से पानी निकलाया फिर गुरु ने कहा कि यह क्या हुआ, पानी तो फिर से बह गया, तुम तो बोल रहे थे कि तुम इसे रोक दोगे, क्या हम किसी काम को रोकना चाहे तो क्या हम उसे रोक नहीं सकते, तब शिश्य ने कहा, कोई बात नहीं, गुरुदेव में इस पानी को तो आपको रोक के दि आपकी बात मैंने पूरी कर दी गुरू मुस्कुराय और बोले अच्छा ज़रा ध्यान से देखो पा यह रुख गया क्या वो तो पीछे की नाली से बाहर आ गया और अगल बगल से बह रहा है और ध्यान से देखो इस पत्थर के आगे भी आ गया और यह पानी अपना रास्ता बदल कर फिर से आगे की तरफ बह जाएगा और फिर कुछ देर बाद ऐसा ही हुआ फिर गुरू ने शिश्य को समझाया कि तुम्हारे साथ भी तो ऐसा ही चल रहा है तुम बार बार प्रयास कर रहे हो पर हर बार तुम्हारा प्रयास तूट रहा है और यह हमेशा तूटता ही रहेगा तुम कितना भी मिट्टी पत्थर रख लो लेकिन पानी तो अपना रास्ता बना ही लेगा ये सब देखकर शिश्य ने गुरू से कहा कि हे गुरुदेव क्या कोई तरीका नहीं है जिससे मैं गंदे विचारों से बाहर निकल सकूँ और यह मेरे मन में आये ही नह गुरू शिश्य को एक नदी के पास ले गए जहां से उस बगीचे में पानी आ रहा था। करके पत्थर और मिट्टी डाल डाल कर बंद कर दिया और गुरू से कहा कि गुरुदेव मैंने पानी को बंद कर दिया है अब यह पानी बगीचे में जाएगा ही नहीं तब गुरू ने कहा कि अगर पानी बगीचे में नहीं जाएगा तो पौधों को पानी कहां से मिलेगा उन पौधों को तो पानी की आवश्यक्ता है और उन पौधों में कुछ पौधे तो ऐसे हैं जिनको रोज पानी की आवश्यक्ता है वह तो मुर्जा कर मर ही जाएंगे उनका क्या होगा पानी तो हमें खोलना ही होगा शिष्य ने गुरू की बात सुनकर वापस नदी से जाने वाले पानी का रास्ता खोल दिया तब गुरू ने शिष्य से पूछा कि अगर हम इस नदी के पूरे पानी को बगीचे की तरफ कर दे तो क्या होगा तब शिष्य ने जवाब दिया कि गुरू देव वहाँ पर जितने भी पौधे हैं वो गलकर नश्ट हो जाएंगे वहाँ पर कुछ नहीं बचेगा फिर गुरू मुस्कुराए और बोले तुम इस बात को समझो कि हमें किसी भी चीज को रोकना नहीं है बस हमें हमेशा संतुलन बनाए रखना है कम पानी से भी पौधे नश्ट होते हैं और ज्यादा पानी से भी पौधे नश्ट होते हैं हमारा जीवन संतुलन से ही चलता है गुरू ने शिष्य से कहा कि अगर मैं तुम्हें कहूं कि तुम आम के बारे में मत सोचो तो तुम्हारे मन में सबसे पहले किसका चित्र आएगा शिश्य ने कहा कि गुरुदेव मेरे मन में तो पहला चित्र आम का ही आएगा गुरु ने कहा कि जब हम गंदे विचारों को जबरदस्ती रोकने का प्रयास करते हैं तो वह और मजबूती के साथ हमारे अंदर प्रवेश करते हैं हमारे अंदर उठते हैं इसलिए हमें उन्हें कभी भी दबाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए फिर गुरु ने शिश्य को समझाते हुए कहा कि हमारे गंदे विचार बुरे लोगों की संगती करने की वजह से भी आते हैं कही बार क्या होता है कि कामुकता हमारे अंदर होती नहीं है लेकिन कुछ अशलील लोगों के साथ रहने की वजह से ये हमारे अंदर हावी हो जाती है फिर शिष्य ने कहा कि गुरुदेव आप सही कह रहे हैं मैं अपने मार्ग से भटक गया था फिर वह शिष्य उस राद बहुत ही चैन की नीन सोया सुबह अपने कारियों को पूरे मन से किया और फिर सुबह वो भिक्षा लेने के लिए उसी रास्ते से गया जहां वह युवक आज भी व्रिक्ष के पीछे छुपकर उन युवतियों को देख रहा था वह शिष्य नदी पर गया जहां वह युवतियां पानी भर रही थी उसने उनसे पानी मांगा उन में से एक ने उसे पानी पिलाया और उस सन्यासी शिष्य के चरण छुए शिष्य ने उसे आशीरवाद दिया कि तुम्हारा कल्यान हो उसका मन सकारात्मक उर्जा से भर गया उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई थी जैसे कि उसे कुछ खोया हुआ वापस मिल गया हो वह वापस अपने रास्ते से जाने लगा तभी पीछे से वह युवक आ गया जो व्रिक्ष के पीछे चुपा हुआ था वह शिष्य के पास आया और बोला कि क्या बात है आज तो तुमने नस्दीक से दर्शन कर लिए तुम तो मुझसे भी आगे निकले तब शिष्य ने कहा कि हम हमेशा दूसरे के दर्शन करने में ही व्यस्त रहते हैं अपने दर्शन कर ही नहीं पाते तुम कब तक इस व्रिक्ष के पीछे छुपते रहोगे किसी को पसंद कर लो उससे बोल दो अगर वो भी तुम्हें पसंद करती है तो शादी कर लो और उससे पहले तुम कुछ बन जाओ अपने आपको पहचान लो ऐसे अपना समय बरबाद मत करो फिर वह युवक रोज उससे मिलने लगा और उस युवक ने नदी पर जाना त्याग दिया और फिर वह युवक अपने जीवन में कुछ बनने के लिए संघर्ष करने लगा तो तुमने देखा संगती का असर क्या होता है अपनी संगती बदलो अपने विचार बदलो बुद्ध ने युवक से पूछा कि क्या तुम्हें तुम्हारे सारे सवालों का जवाब मिल गया तब युवक ने कहा कि हाँ महात्मा जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद तब गौतम बुद्ध ने युवक से कहा कि जब तुम्हारे मन में गंदे विचार आए तब आप अपने आपको दोशी मत मानो केवल उन विचारों में संतुलन बनाने का प्रयास करो और अपने आपको पहचानो धन्यवाद